ये जो ring light है वो आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर ऊपर साइड में आप देखेंगे जो ring light है, मैंने पिछली वीडियो में बताया था, आपने नहीं देखा है तो देख लेना, फिर भी मैं आगे आपको बताऊंगा इसे आप कैसे लगा सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं हमारे फर्स्ट फीचर्स की। जैसे गाइस आपको फर्स्ट फीचर्स के लिए सेटिंग में आना है और सेटिंग में आने के बाद में बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं। तो गाइस आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है ऐप वाला, आप ऐप में क्लिक करिएगा। आप ऐप में बहुत सारे आपको फीचर्स मिलते हैं। आपको यहाँ पर सबसे पहला फीचर्स देखेंगे ऐप क्लोनर का है, इसमें क्लिक करेंगे आप। जैसे कि कोई एप्लीकेशन को आप डबल यूज करना चाहते हैं, फेसबुक को या व्हाट्सअप को, तो यहाँ पर आप क्लिक करिएगा यहाँ पर, और क्लिक करने के बाद में क्रिएट पर क्लिक कर दीजिएगा। अब आप देखेंगे आपके होम स्क्रीन में दो फेसबुक हो जाएंगे। जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, ये हमारी एक फेसबुक हो गई और एक और ये फेसबुक हो गई। अब दो आईडी को आप इस तरह से व्हाट्सएप में भी और या फेसबुक इंस्टाग्राम में आप यूज कर सकते हैं। ये वाला एप्लीकेशन काफ़ी कमाल का है, क्रिएट क्लोन वाला, एक्स्ट्रा एचडी वाला, जिससे कि आपको 108 मेगापिक्सल की जो पिक्चर है निकलने वाली है। इसमें क्लिक करिएगा आप। अब जैसे कि मैं एक पिक्चर आपको निकाल के दिखा देता हूँ, ये मैंने निकाला। अब आप देखेंगे इसमें आपको 108 मेगापिक्सल मिलने वाला है। आप इसको जूम करेंगे, आप इसे बहुत ज़्यादा जूम कर सकते हैं, जिससे कि आपकी जो क्वालिटी है अच्छी आती है 108 मेगापिक्सल टाइप की एक्स्ट्रा एचडी से। अब गाइस आपको इतने सारे ऑप्शन यहाँ पर मिल जाते हैं। वीडियो में जाएंगे आप, यदि आप यहाँ पर क्वालिटी सेट करना चाहते हैं टेन एट्टी पी में या फिर सेवन ट्वेंटी में, आप यहाँ से कर सकते हैं। गाइस नेक्स्ट फीचर्स के लिए आपको फ़ोन सेटिंग में आ जाना है इस तरह से, और सेटिंग में आने के बाद में यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी वाला, इसमें क्लिक करिएगा और आप यहाँ से अपने लॉक स्क्रीन पासवर्ड लगा सकते हैं, फिंगरप्रिंट डाल सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर देखेंगे फेस वगैरह डाल सकते हैं अपना। गाइस नेक्स्ट फीचर्स के लिए आपको यहाँ पर सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद में यहाँ पर सेफ्टी एंड इमरजेंसी का ऑप्शन मिल जाएगा, इसमें क्लिक करिएगा। अब यहाँ पर देखो आप ना जो भी कॉन्टैक्ट यहाँ से सेव कर लेते हैं, जैसे कि आप कोई भी नंबर यहाँ से सेव कर सकते हैं अपने कॉन्टैक्ट वगैरह में जाके, और अब इसके बाद में आपका जो फोन है ऐसा लॉक रहेगा कहीं पर इमरजेंसी आपको, और ये पावर बटन को आप तीन बार प्रेस करेंगे तो जिस भी नंबर में आपने सेव करा है तो वो वहाँ पर कॉलिंग ऑटोमेटिकली लग जाएगी और आपका लोकेशन वगैरह भी वहाँ पर पहुँच जाएगा, जिससे कि आपको इमरजेंसी में ये बहुत ज़्यादा फीचर्स काम आने वाला है। आप यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन हैं, यहाँ पर आप आके इसे सेट कर सकते हैं। बाकी गाइस बैक आना है आपको नेक्स्ट फीचर्स के लिए, और यहाँ पर आप देखेंगे Special Features मिल जाता है, इसमें क्लिक करिएगा। और मैंने आपको पिछली वीडियो में स्प्लिट विंडो बताया था, फ्लेक्सिबल विंडो बताया था, आपने नहीं देखा है पिछली वीडियो तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप देख लेना। अब गाइस कैमरे के फीचर्स मैं आपको बताऊंगा, जैसे कि आप कैमरे में क्लिक करिएगा और आपको भर भर के ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर आपको सेटिंग में आना है और सेटिंग में आने के बाद में यहाँ पर आप देखेंगे एक ऑप्शन मिलता है जो कि काफ़ी कमाल का ग्रिड लाइन वाला, जैसे कि आप अपनी फोटो में ग्रिड लाइन दिखाना चाहते हैं कैमरे में। अब आप देखेंगे जो हमारी ग्रिड लाइन है ये आ चुकी है, आप देखेंगे बीच में आपका सेंटर में जो ग्रिड लाइन होती है ना वो आ गई है। अब इसे आपको बंद करना है तो थ्री डॉट में जाइएगा, सेटिंग में जाना और यहाँ से आपको ये जो ग्रिड लाइन का ऑप्शन है इसे आप नॉन कर देंगे तो ये बंद हो जाएगी।
अब इसी के नीचे एक ऑप्शन मिलता है गाइड शटर साउंड वाला, जैसे कि आप कोई पिक्चर निकालते हैं और आवाज़ आती है उसे आप बंद करना चाहते हो तो यहाँ से बंद चालू कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्लिप सेल्फी वाला ऑप्शन है, मतलब कि गाइस आपकी जो सेल्फी है इधर साइड है, कभी इधर साइड हो जाती है, इधर साइड हो जाती है, तो ये सेल्फी को आप इसे चालू कर सकते हैं फ्लिप सेल्फी को। अब इसी के नीचे और भी ऑप्शन मिलते हैं शूटिंग मेथड वाला, इसमें क्लिक करिएगा आप और जो हमारी वॉल्यूम बटन है उससे आप क्लिक कर सकते हैं अपनी पिक्चर वगैरह को, इसमें आप क्लिक करिएगा। अब आप देखेंगे आप अपने फ़ोन में आएंगे, बैक आइए कैमरे में और यहाँ पर आप क्लिक करते हैं तो ये फ़ोटो निकल जाएगी। यहाँ देखिए ये फ़ोटो निकल चुकी है। अब यहाँ पर अगले फीचर्स के लिए सेटिंग में आना है आपको। सेटिंग में आने के बाद में यहाँ पर देखेंगे शूटिंग मेथड का ऑप्शन है, आप यदि बंद करना चाहते हैं इसे क्लिक करने वाला जो फीचर्स तो बंद कर सकते हैं। बैक आइएगा गाइस, यहाँ पर आपको और भी फीचर्स मिलते हैं। नीचे आने के बाद में जो वॉल्यूम बटन एक्शन वाला, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया था, ये वाली वॉल्यूम बटन से आप पिक्चर ले सकते हैं। यहाँ पर आप शटर में क्लिक करिएगा और आप बैक आ जाइएगा आप कैमरे में और आप देखेंगे ये जो हमारी बटन है इसमें मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे ये हमारी पिक्चर निकल जाती है यहाँ से कुछ इस तरह से। मैं यहाँ पर कल क्लिक करूँगा वॉल्यूम बटन में, हमारी जो पिक्चर है क्लिक हो जाएंगी यहाँ से। अब गाइस नेक्स्ट फीचर्स के लिए आपको यहाँ पर आना है सेटिंग में ही और आ जाइएगा सेटिंग में और नीचे आने के बाद में आपको और भी ऑप्शन मिलते हैं। क्विक लॉन्च वाला, ये जो ऑप्शन है ना काफ़ी कमाल का, ये बंद रहेगा आपका, इसे चालू कर लीजिएगा। अब आपका जो फ़ोन है बंद रहता है और आप ये वॉल्यूम बटन को डबल बार क्लिक करेंगे इस तरह से तो जो कैमरा है ना वो चालू हो जाता है। आप देखेंगे कुछ इस तरह से आपका जो कैमरा है वो चालू हो चुका है। और यहाँ पर आपको बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं। यहाँ पर देखो मोर में जाने के बाद में टेक्स्ट स्कैनर वाला, जैसे कि कोई कुछ भी लिखा है सामने में और आप स्कैन करना चाहते हैं उसे तो इसमें क्लिक करिएगा। आप कोई नंबर वगैरह या कुछ चीज़ लिखा हुआ है तो आप स्कैन कर सकते हैं यहाँ से। अब गाइस अगले फीचर्स के लिए आपको यहाँ मोर में ही आना है और यहाँ पर स्लो मोशन का भी फीचर्स मिल जाता है आपको। यहाँ पर टाइम लैप्स वाला ऑप्शन मिल जाता है, स्टिकर वाला ऑप्शन मिल जाता है। अब जैसे कि कोई स्टिकर में आप क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपको देखेंगे डाउनलोड करने का ऑप्शन आएगा। मैंने अभी नेट चालू नहीं किया है, आपके बहुत सारे ऑप्शन ऑप्शन आ जाते हैं यहाँ से स्टिकर वाले। अब गाइस मोर में ही आएगा आप और यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा एच डी वाला ऑप्शन मिल जाता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि 108 मेगापिक्सल का आप इसमें यूज कर सकते हैं। तो काफ़ी कमाल के फीचर्स आगे भी आपको बताने वाला हूँ, वीडियो में बस बने रहिएगा। अब गाइस देखो आप जैसे कि यूट्यूब में गाना आना सुन रहे हैं यहाँ पर और आप यहाँ से एक ऑप्शन मिल जाता है साइड बार वाला, इस तरह से आप करेंगे तो ये साइड बार निकल के आ जाता है। अब इसके लिए मैंने पिछली वीडियो में बता दिया है आपको, नहीं देखा तो देख लेना, बाकी आपको मैं फिर से बता देता हूँ आप इसे कैसे इनेबल करेंगे। तो गाइस इसके लिए आपको यहाँ पर आना है सेटिंग में अपनी, और सेटिंग में आने के बाद में आपको Special Features में आ जाना है। Special Features में आने के बाद में आप देखेंगे एक ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पर स्मार्ट साइड बार वाला, ये वाला आप इसे चालू कर लेते हैं तो मैंने जो आपको फीचर्स बताया है वो वाला निकल के आ जाएगा। अभी मैं इसे चालू करके आपको दिखा देता हूँ।
यहाँ पर आप देखेंगे ये वाला एक स्टेटस बार छोटा सा निकल के आ गया है। अब यहाँ पर करते हैं तो इतने सारे एप्लीकेशन निकल के आ जाते हैं। अब यहाँ से आप कोई भी एप्लीकेशन यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये एप्लीकेशन यहीं पर फ्लोटिंग विंडो में चालू हो जाएगा। अब यहाँ पर आप इसे यूज भी कर सकते हैं। गाइस नेक्स्ट फीचर मिलता है आपको डिजिटल वॉल्यूमिंग, यहाँ पर क्लिक करिएगा और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं आपने अपने फोन को सबसे ज़्यादा किस वाले एप्लीकेशन में टाइम दिया है वो सारा कुछ यहाँ से देख सकते हैं। और यहाँ पर आप ज़्यादा देखेंगे एप्लीकेशन में बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। जैसे कि गाइस यहाँ पर आप आएंगे, आपने अपने फ़ोन को कितने बाद लॉक अनलॉक किया है वो यहाँ से आप देख सकते हैं और नोटिफिकेशन कितनी आई है वो भी आप देख सकते हैं। गाइस यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है फोकस मोड वाला, इसमें क्लिक करिएगा आप और यहाँ से जैसे कि आप कोई एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा यूज करते हैं और वो ज़्यादा आपको परेशान कर रहा है तो यहाँ पर जैसे कि मैं इसे गैलरी पर क्लिक कर लेता हूँ और ये, ये मैसेज में क्लिक कर लेता हूँ। इसके बाद में आप टर्न ऑन कर लेते हैं अपने जो फोकस मोड को, तो आप देखेंगे जो एप्लीकेशन होते हैं ना, जैसे कि हमने जो लॉक किया था वो एप्लीकेशन यहाँ से ओपन नहीं होने वाले हैं। आप देख सकते हैं यहाँ से कुछ इस तरह से मैसेज आ जाती है। अब ये एप्लीकेशन काफ़ी कमाल का है डिजिटल वॉल्यूम वाला। जैसे कि फ्री फायर आप ज़्यादा खेलते हैं तो यहाँ से आप टाइमिंग वगैरह डाल सकते हैं कि मैं पंद्रह मिनट बस खेलूंगा या आधा घंटा, इसके बाद में ऑटोमेटिकली वो जो हमारा फ्री फायर है बंद हो जाएगा। यहाँ से आप इसे बंद कर लीजिएगा। गाइस नेक्स्ट फीचर्स के लिए आपको सेटिंग में आना है, अपने फ़ोन की सेटिंग में आ जाइएगा। यहाँ पर आपको एडिशनल सेटिंग मिलती है। अब यहाँ पर आपको बहुत अच्छे फीचर्स मिलते हैं, इसमें क्लिक करिएगा और यहाँ पर आप देखेंगे एक ऑप्शन मिल जाता है असिस्टेंट बॉल, इसमें आप क्लिक करिएगा। जैसे कि एक असिस्टेंट बॉल हमारी निकल के आ जाएगी। इस वाले फीचर्स को आप चालू कर लेते हैं तो देखेंगे ये वाली जो हमारी बॉल है असिस्टेंट बॉल निकल के आ गई है। अब इसमें आप क्या रखना चाहते हैं वो आप मेन्यू वगैरह सेट कर सकते हैं। जैसे कि इसे आप क्लिक करेंगे तो लॉक स्क्रीन हो जाएगी या फिर वन हैंड हो जाएगा, ये स्क्रीनशॉट निकल जाएगी। आप इसे यहाँ पर आके इसके फंक्शन सेट कर सकते हैं। जैसे कि मैं इसमें क्लिक करूँगा तो बैक आ जाऊँगा, और क्लिक करूँगा तो और भी बैक आ जाऊँगा, या फिर आप इसे प्रेस करके रखेंगे तो होम में आ जाएंगे। आप इसे कहीं पर भी रख सकते हैं इस तरह से और इसके फंक्शन आप इसे सेट भी कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाते हैं टैप मेन्यू वाले। अब यहाँ पर आप देखेंगे इसे में क्लिक करेंगे इतने सारे मेन्यू निकल के आने वाले हैं। सो गाइस अपने हिसाब से इसे कस्टमाइज कर सकते हैं, बाकी यूज नहीं करना है तो आप इसे बंद भी कर लीजिएगा असिस्टेंट बॉल को। अब नेक्स्ट फीचर्स के लिए आपको बैक आना है और यहाँ पर जेस्चर एंड मोशन पर क्लिक करिएगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आप देखेंगे जो आपके बहुत सारे फीचर्स आ जाते हैं, जैसे कि स्वाइप डाउन। अब यहाँ से आप स्क्रीनशॉट इस तरह से ले सकते हैं और आप चाहते हैं कुछ इस तरह से अपनी पावर बटन और ये वॉल्यूम बटन को प्रेस करेंगे तो यहाँ से भी हमारी स्क्रीनशॉट निकल जाती है। अब आपको लॉन्ग स्क्रीनशॉट लेना है तो आप जैसे कि ये वाला हमारा इतना लंबा आपको स्क्रीनशॉट लेना है नीचे से ऊपर तक, तो आप थ्री फिंगर्स इस तरह से करिएगा। अब यहाँ पर स्क्रॉल पर क्लिक कर लीजिएगा। अब आपकी जो स्क्रोलिंग है ना यहाँ चालू हो जाएगी और आप लंबी वाली जो स्क्रीनशॉट है वो ले सकते हैं और ओके कर, कर देंगे यहाँ से, तो जो लॉन्ग स्क्रीनशॉट है निकल जाएगी बहुत लंबी लिस्ट वाली। अब गाइस आपको अगले फीचर्स यहाँ पर मिलता है गेस्चर एंड मोशन में ही, इसमें क्लिक करिएगा और इसी के नीचे आप देखेंगे टच एंड होल्ड वाला। जैसे कि आप गाइस थ्री फिंगर से यहाँ से टच करके रखते हैं तो एक जो हमारी स्क्रीनशॉट निकल जाती है इस तरह से। अब यहाँ पर आप इसे एडजस्ट भी कर सकते हैं, इतनी स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं आप या फिर आप इतनी स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं इसे।
और गाइस यहाँ पर प्रेस करके रखिएगा कुछ इस तरह से, और आपको और भी ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि ये सेव वाला ऑप्शन आ जाता है। आप राउंड में लेना चाहते हैं स्क्रीनशॉट तो आप राउंड में ले सकते हैं कुछ इस तरह से, या फिर आप और कोई यहाँ पर कलर वगैरह करना चाहते हैं तो कलर कर सकते हैं। आपको बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर मिल जाते हैं। अब यहाँ पर आपको बैक आ जाना है नेक्स्ट फीचर्स के लिए, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में आना है कुछ इस तरह से, और एडिशनल सेटिंग में आ जाना है। और सेटिंग में आने के बाद में एक ऑप्शन मिलेगा जेस्चर एंड मोशन वाला, इसमें क्लिक करिएगा। Lift to ear answer call वाला, आप इसे चालू कर लेते हैं तो आपका कोई कॉलिंग आई और आपने अपने फ़ोन उठाया और आप अपने कान के पास में लेके जाएंगे आपके फ़ोन को, तो जो आपका फ़ोन है ऑटोमेटिकली इसे पिकअप हो जाएगा। इस वाले फीचर्स को आप चालू कर लेते हैं तो। अब इसी के नीचे एक ऑप्शन मिलता है ऑटो रिसीवर वाला, जैसे कि आप इसे चालू कर लेंगे और या फिर स्पीकर में है आपका फ़ोन और आप कान के पास में लेके जाएंगे तो ये ऑटोमेटिकली जो आपका स्पीकर मोड डिसेबल हो जाएगा। अब गाइस इसी के नीचे और ऑप्शन मिलता है flip to mute incoming call, आप इसे चालू कर लेते हैं तो कोई आपकी इनकमिंग कॉलिंग आ रही है और आप अपने फ़ोन को इस तरह से पलट देंगे तो जो आपकी इनकमिंग कॉल है वो बंद हो जाएगी, म्यूट हो जाएगी, साइलेंट मोड में आपका फ़ोन चले जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट फीचर्स के लिए आपको यहाँ पर आना है स्टेटस बार में, और स्टेटस बार में आने के बाद में देखेंगे एक ऑप्शन मिलता है, आप अपनी वाईफाई को और हॉटस्पॉट को भी एक साथ में यूज कर सकते हैं। इससे मैंने ये वाईफाई हॉटस्पॉट चालू किया और वाईफाई भी हम दोनों एक साथ में ही यूज कर सकते हैं इसे। अब ये काफ़ी कमाल का फीचर्स है, जैसे कि आप वाईफाई भी ले लेंगे किसी से और हॉटस्पॉट देना चाहते हैं तो वो भी दे सकते हैं। अब गाइस यहाँ स्टेटस बार में ही आपको एक और ऑप्शन मिलता है, स्टेटस बार में आइएगा आप, आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है एडिट वाला, इसमें क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे साइड में बहुत सारे और भी फीचर्स मिलते हैं जो कि आपको पता नहीं रहते हैं, आप इन्हें यहाँ से ऐड कर सकते हैं। जैसे कि ये जो हमारा हो गया स्क्रीन लॉक वाला या फिर डू नॉट डिस्टर्ब वाला, इसे आप अपने हिसाब से ऐड कर लेना। ऊपर साइड स्टेटस बार में ये सारे के सारे जो फीचर्स आ जाएंगे। अब गाइस आप स्टेटस बार में आप देखेंगे इतने सारे आपको ऑप्शन मिल जाएंगे, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो, और ये जो ऑप्शन है ना अल्ट्रा इनहेंस वाला, वीडियो इनहेंस वाला, तो यहाँ पर आप इसे क्लिक कर लेते हैं तो आपकी जो पिक्चर क्वालिटी होती है, वीडियो क्वालिटी वो बढ़ जाती है इससे। अब यहाँ पर आप देखेंगे एक ऑप्शन मिल जाता है किड स्पेस वाला, जैसे कि मैंने आपको बताया था अभी किड स्पेस आप यहीं से लगा सकते हैं, या फिर आप असिस्टेंट बॉल को यहीं से ला सकते हैं, या फिर गाइस यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है म्यूट नोटिफिकेशन वाला, इसे आप चालू कर लेते हैं तो ये चालू रहेगा जब तक आपकी कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आने वाली है। और आप गाइस यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है आपको क्यूआर कोड वाला, जैसे कि आप इसमें क्लिक करते हैं और कोई क्यूआर कोड है यहाँ पर आप क्यूआर कोड लेते हैं इस तरह से, तो ये ऑटोमेटिकली उस वाली वेबसाइट में पहुंचा देता है और आप इससे पता कर सकते हैं कि वो क्यूआर कोड किस वाली कंपनी का है या क्या चीज़ का क्यूआर कोड है। अब यहाँ पर आप देखेंगे डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन है, इसमें आप क्लिक कर लेते हैं तो इसमें बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, आप इसे यूज नहीं करते हैं, मगर गाइस मैं आपको फीचर्स बताऊंगा तो शायद आप इसे यूज करेंगे। यहाँ पर आइएगा आप डू नॉट डिस्टर्ब में इसे प्रेस करके रखना और इसके बाद में आप देख सकते हैं कि आप इसे एक घंटे के लिए लगाना चाहते हैं या दो घंटे के लिए लगाना चाहते हैं वो रख सकते हैं। और यहाँ पर मोर पर क्लिक करिएगा, आप किस वाले एप्लीकेशन में इसे लगाना चाहते हैं, किस वाले एप्लीकेशन बंद करना चाहते हैं वो कर सकते हैं।
डू नॉट डिस्टर्ब का मतलब ये है कि गाइस यदि आपकी कोई इनकमिंग कॉलिंग भी आती है तो आपका फ़ोन वाइब्रेट भी नहीं करेगा। जैसे कि आप मीटिंग में बैठे हैं तो आपको परेशानी नहीं होने वाली है, आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन वगैरह भी नहीं आने वाली है यदि डू नॉट डिस्टर्ब में रहता है तो। अब गाइस नेक्स्ट फीचर्स के लिए आपको यहाँ पर आना है, अपने फ़ोन में प्रेस करके रखिएगा इस तरह से, और यहाँ पर आप देखेंगे एक ऑप्शन मिल जाता है मोर वाला, इसमें क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको भर भर के ऑप्शन मिलते हैं जो कि आपको मैंने पिछली वीडियो में बताया था। इस वीडियो में अभी आपको बता देता हूँ, जैसे कि राइस टू बैकअप वाला है और डुअल टैप स्क्रीन वाला है। राइस टू बैकअप का मतलब ये है गाइस ये पहले से बंद रहेगा, इसे आप चालू कर लेना। अब आपके अपने फ़ोन को इस तरह से करते हैं, आपका फ़ोन बंद है और आप इस तरह से हिलाएंगे तो आपका जो फ़ोन है चालू हो जाएगा। अब गाइस इसी के नीचे एक ऑप्शन मिल जाता है dual tap to backup turn off या ऑन वाला, तो गाइस इसे आप चालू कर लेते हैं। तो अब गाइस आपका फ़ोन लॉक स्क्रीन में रहता है और आप अपने फ़ोन में डबल क्लिक करते हैं तो आपका फ़ोन चालू हो जाता है।
इतना ही। सो गाइस।
और अब मैं आपको बता देता हूँ कि जो मैंने लाइट लगाया है इसे मैंने कैसे लगाया है। ये वाली लाइट ऊपर साइड में आप देख सकते हैं ring light. तो इसके लिए गाइस आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करने की जरूरत पड़ेगी, रिंग रिंग करके एक एप्लीकेशन है, इसे आप इंस्टॉल कर लेना। क्रोम ब्राउजर में ये मिल जाएगा आपको, डाउनलोड कर लीजिएगा रिंग रिंग एप्लीकेशन करके। अब इसे आप ये बंद रहेगा पहले से, आप इसे चालू कर लीजिएगा। जो इसका साइज वगैरह है आप इसे चेंज भी कर सकते हैं, आप इसे लेफ्ट राइट में कर सकते हैं और आप इसका कलर वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। यहाँ पर आइएगा और यहाँ पर आपको कलर का ऑप्शन मिल जाता है, आप यहाँ पर इसका कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं। सो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको आई होप की पसंद आई होगी, लाइक जरूर कर दीजिएगा और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर से प्रेस कर लीजिएगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में।